हेलो, मैं हूँ Akanksha from Global Teachers Academy. आज हम बात करेंगे महात्मा गांधी और हमारे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के बारे में कि जो महात्मा गांधी है उनकी भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में क्या भूमिका रही थी। तो हम सबसे पहले बात करते हैं इंट्रोडक्शन ऑफ महात्मा गांधी यानी महात्मा गांधी के जीवन परिचय के बारे में। तो महात्मा गांधी का जो जन्म है वो 2 अक्टूबर 1869 को हुआ था और ये हुआ था पोरबंदर, एक गुजरात में जगह है वहां पे पोरबंदर नामक स्थान पर महात्मा गांधी का जन्म हुआ था। उसके बाद अगर हम इनके मम्मी पापा माता पिता की बात करें तो इनके माता का नाम था पुतलीबाई और इनके पिता का नाम था करमचंद गांधी। और अब हम बात करें इनकी पत्नी के बारे में तो इनकी पत्नी का जो नाम था वो था कस्तूरबा गांधी। इनकी पत्नी का नाम था कस्तूरबा गांधी। अब अगर हम बात करें इनके राजनीतिक गुरु के बारे में तो इनके राजनीतिक गुरु जो थे वो थे गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले को ही महात्मा गांधी ने इंडिया आके अपना राजनीतिक गुरु माना था। इन्हों इनको जो महात्मा की उपाधि दी गई थी, जो गांधी जी के नाम के आगे महात्मा ऐड हुआ है, इनको महात्मा गांधी की उपाधि रविंद्रनाथ टैगोर ने दी थी। अब हम इनकी मृत्यु के बारे में बात करें तो 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे एक व्यक्ति था, उन्होंने गोली चलाकर और महात्मा गांधी की हत्या कर दी और इनकी मृत्यु के दिन को यानी 30 जनवरी को हम शहीद दिवस भी मनाते हैं। शहीद दिवस के नाम से भी 30 जनवरी को जाना जाता है। और 2 अक्टूबर जो है, जो इनका जन्म दिवस है, उस दिन हम अहिंसा दिवस मनाते हैं, क्योंकि महात्मा गांधी जो थे वो अहिंसा के बहुत बड़े समर्थक थे, इसीलिए इनके जन्मदिन को अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब हम अगर बात करें इनके अफ्रीका प्रवास के बारे में, यानी जब ये अफ्रीका गए तो वहां जाके इनको कौन कौन सी चीजों का सामना करना पड़ा, तो 7 जून 1893 को साउथ अफ्रीका में जब महात्मा गांधी प्रथम श्रेणी के डब्बे में यात्रा कर रहे थे, यानी वो फर्स्ट क्लास में जब यात्रा कर रहे थे, तो वहां के एक लोकल अधिकारी ने उनको प्रथम श्रेणी के डिब्बे में से धक्का मारकर बाहर गिरा दिया। इससे महात्मा गांधी इतने ज्यादा प्रभावित हुए कि यहाँ पे लोगों को रंग भेद के आधार पर कितना ज्यादा सहन करना पड़ता है, तो उन्होंने 1894 में नाटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना करी। फिर 1906 में डरबन में उन्होंने फिनिक्स फॉर्म की स्थापना करी और 1906 में ही साउथ अफ्रीका में प्रथम बार सत्याग्रह का आयोजन महात्मा गांधी ने किया। इसके बाद 1909 में टॉलस्टॉय फॉर्म की स्थापना महात्मा गांधी ने की और 1909 में ही महात्मा गांधी ने अपनी फेमस बुक हिंद स्वराज भी लिखी। इसके बाद हम जब बात करते हैं कि महात्मा गांधी जब वापस अफ्रीका से इंडिया आए और इंडिया में राष्ट्रीय आंदोलन में उन्होंने अपनी भूमिका स्टार्ट करी और अपना एक बेस बनाया ताकि इंडिया स्वतंत्र हो सके, तो वो स्टार्ट करी जब 9 जून 1915 को महात्मा गांधी भारत वापस आ गए, तब उन्होंने 1915 में ही साबरमती नदी जो कि अहमदाबाद में है, अहमदाबाद गुजरात में, वहां पे सत्याग्रह आश्रम की स्थापना करी। उसके बाद जो ब्रिटिश सरकार है उन्होंने महात्मा गांधी को केसर ए हिंद की उपाधि दी थी, क्योंकि जो 1914 से 1918 तक फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रहे थे, उस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में गांधी जी ने जो है ब्रिटिश सरकार को बहुत सपोर्ट किया था। दैट्स वाई उनको केसर ए हिंद की उपाधि ब्रिटिश सरकार द्वारा दी गई थी। इसके बाद हम बात करें जो कि मैंने पहले बताया था आपको कि जो गोखले थे, यानी गोपाल कृष्ण गोखले, जिनको इन्होंने अपना फर्स्ट राजनीतिक गुरु माना था, उन्होंने महात्मा गांधी को ये सीख दी थी इंडिया में आने के बाद कि गांधी आपको अगले एक साल तक अपने जो कान है उन्हें खुले रखना है और अपने मुंह को बंद रखना है और सिर्फ आपको देखना है कि क्या-क्या चीजें जो है इंडिया में हो रही है और आप क्या-क्या चीजें जो है बदल सकते हैं। इसीलिए आपको कान बंद, कान खुले रखने हैं और, और मुंह बंद रखना है। इनकी जो पहली सार्वजनिक उपस्थिति थी, यानी जब ये पहली बार सार्वजनिक रूप से उपस्थित हुए थे, वो ये 1916 में हुए थे, जब बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की उद्घाटन का समारोह था, उसमें पहली बार गांधी जी ने अपनी सार्वजनिक उपस्थिति दी थी। उससे पहले ये सार्वजनिक रूप से कहीं भी इंडिया में उपस्थित नहीं हुए थे। अब हम बात करें कि महात्मा गांधी के जो स्टार्टिंग आंदोलन थे वो कौन-कौन से थे, तो सबसे पहले महात्मा गांधी ने चंपारण सत्याग्रह, चंपारण जो कि बिहार में है, यहाँ पे 1917 में एक राजकुमार शुक्ल नाम के व्यक्ति के कहने के ऊपर, राजकुमार शुक्ल, इनके आग्रह पर गांधी जी ने जो है चंपारण सत्याग्रह पे भाग लिया और ये गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह था जो भारत में इन्होंने नेतृत्व किया जिसका। और इसी के अलावा इस सत्याग्रह को बहुत आ, ये किसान सत्याग्रह था जिसमें तीन कठिया पद्धति के ऊपर बहुत विवाद चला था। ये जो सत्याग्रह था वो तीन कठिया पद्धति के ऊपर हुआ था और जिसके अंतर्गत जो किसान थे उनको बहुत ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ा था और गांधी जी ने जो है किसानों का सपोर्ट किया था और उसके बाद किसानों को हेल्प करने की कोशिश की थी। इसके बाद अहमदाबाद मिल मजदूर का एक सत्याग्रह हुआ था या एक विद्रोह हुआ था जो कि 1918 में हुआ था। उसमें भारत में महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल का यूज किया था। गांधी जी पहली बार भूख हड़ताल पे बैठे थे कब? अहमदाबाद मिल मजदूर के विद्रोह में, जिसमें महात्मा गांधी ने जब मिल मजदूरों ने अपने मालिक को कहा था कि हमें 20% बोनस चाहिए, पर मिल मजदूरों को जो है 20% बोनस नहीं दिया गया। लेकिन महात्मा गांधी ने वही मांग बढ़ा के महात्मा गांधी ने कहा कि मिल मजदूरों को 35% बोनस मिलना चाहिए। उसके बाद महात्मा गांधी भूख हड़ताल पर बैठ गए और महात्मा गांधी ने मिल मजदूरों को एट the end 35% bonus दिलवा के ही अपनी भूख हड़ताल खत्म करी। उसके बाद जो है खेड़ा सत्याग्रह हुआ मार्च 1918 में, और इसमें जो है यह सबसे पहला सफल किसान विद्रोह, किसान सत्याग्रह माना जाता है। और इसी में जो है सरदार पटेल जो है उन्होंने गांधी जी के गांधी जी को अपना वो मान लिया था कि gandhiji is like ancestor और गांधी जी के वो अनुयायी हो गए थे। अब हम बात करते हैं रॉलेट एक्ट के बारे में, जो कि 1919 में आया और इसे काला कानून के नाम से भी जाना जाता है। Because of Rowlatt act का जो कानून था वो यह था कि बिना किसी को कुछ बोले या बिना उसको उसका अपराध बताए उसको जेल में डाला जा सकता था, और इसीलिए इस एक्ट को बिना वकील, बिना अपील और बिना दलील का कानून भी कहा गया। और इसी के अपोजिट या इसी के विरोध में गांधी जी के कहने पर देश भर में 6 अप्रैल 1919 को हड़ताल का आयोजन हुआ। अलग-अलग जगह अलग-अलग लोगों ने हड़ताल की और जिसकी वजह से ब्रिटिश सरकार इतनी डर गई कि गांधी जी के दिल्ली आने पर प्रतिबंध लगा दिया गया कि गांधी जी को दिल्ली में प्रवेश पर प्रतिबंधित कर दिया गया। और ये अखिल भारतीय स्तर की जो प्रथम हड़ताल थी, यानी इससे पहले इतनी बड़ी हड़ताल कभी नहीं हुई थी भारत में, ये पहली हड़ताल थी। इसके बाद जो है 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, जब अमृतसर में लोग बैसाखी मनाने के लिए और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और सत्यपाल नाम के दो डॉक्टर थे, उनको जबरदस्ती 9 अप्रैल को गिरफ्तार कर लिया था ब्रिटिश सरकार ने। उसके बारे में बात करने के लिए जब 13 अप्रैल 1919 को लोग इकट्ठे हुए तो डायर, माइकल ओ डायर नामक व्यक्ति ने या उस समय के गवर्नर ने इन लोगों पर गोलियां चलाई और बहुत सारे लोगों की मृत्यु हो गई। उसके बाद खिलाफत आंदोलन आया, जिसको गांधी जी ने कहा कि यह हिंदू और मुस्लिम एकता का एक सुनहरा अवसर है और इसका जो नेतृत्व है वो मोहम्मद अली और शौकत अली ने किया। 1920 में यह भी आंदोलन हुआ था। इसका रीजन ये था कि 1914 से जो 1918 तक फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था उसमें तुर्की की हार हो गई थी, टर्की की भयानक हार हो गई थी और जो तुर्की का खलीफा था उसकी भी जो है रेपुटेशन है जो थोड़ी कम हो गई थी, जिसकी वजह से मुस्लिम्स बोल रहे थे कि हमें हमारा बराबर, हमें हमारे खलीफा का उतना ज्यादा रिस्पेक्ट वापस चाहिए, उनकी जितनी रिस्पेक्ट थी वो वापस चाहिए। और ये सारी चीजों के चक्कर में जो है इन्होंने खिलाफत आंदोलन की शुरुआत की थी, जो gandhiji ने कहा कि क्यों ना हिंदू और मुस्लिम साथ में मिलकर आंदोलन करें, और उसी की वजह से जो है असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुई और जिसकी नींव पड़ी 1920 में नागपुर अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का, और उसी में इस प्रस्ताव को पुष्टि प्राप्त हुई कि असहयोग आंदोलन जो है वो अब किया जाएगा। और इसकी शुरुआत जो है 1 अगस्त 1920 को हुई और 1 अगस्त 1920 को ही तिलक की मृत्यु हो गई, जिसकी वजह से लोगों में थोड़ा निराशा हुई, लेकिन लोगों ने फिर भी पूरे जोश से इस आंदोलन की शुरुआत की और जो है कि भारतवर्ष के लोगों ने अंग्रेजों के सारी चीजों का त्याग कर दिया, उन्होंने गवर्नमेंट स्कूल्स का त्याग कर दिया, वकीलों ने कोर्ट जाना छोड़ दिया, टीचर्स ने रिजाइन कर दिए। और लेकिन जब जैसे जैसे ये परवान चढ़ रहा था, जैसे जैसे आंदोलन आगे बढ़ता जा रहा था, लोगों में जो है देशभक्ति की भावना बढ़ती जा रही थी, तो धीरे धीरे हिंसा में परिवर्तित होने लगी चीजें, जो कि महात्मा गांधी अहिंसा का प्रतीक थे या अहिंसा का जो है सपोर्ट करते थे, तो महात्मा गांधी के लिए यह चीजें बहुत दिक्कत करने वाली हो गई। और चौरा चौरी कांड जब हुआ 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर नामक स्थान पर, यह चौरा चौरी एक छोटी सी पुलिस चौकी थी यहाँ की, जो चौरा चौरी में और जो आंदोलन करता थे उन्होंने आक्रमण कर दिया और एक दो पुलिस कर्मी जो थे उनको मार दिया, जिसकी वजह से gandhiji ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया, यानी असहयोग आंदोलन का अंत हो गया, जिसकी वजह से gandhiji की काफी आलोचना हुई। मतलब राजनीतिक स्तर पर gandhiji को बहुत ज्यादा बुरा भला कहा गया कि जब आंदोलन इतना ज्यादा तेजी पकड़ गया था, जब हम अपनी लक्ष्य को पाने वाले थे, तो आपने ये आंदोलन बंद क्यों कर दिया। तो इस तरह से उनकी आलोचना हुई थी और आलोचना करते हुए ही स्वराज्य पार्टी की स्थापना करी सी आर दास यानी कि चितरंजन नाथ दास और मोतीलाल नेहरू ने स्वराज्य पार्टी की स्थापना करी। उसके बाद जो है 1928 में साइमन कमी-, साइमन कमीशन आया। कब आया? 1928 में। और साइमन कमीशन की एक बात यह थी कि साइमन कमीशन में एक भी सदस्य भारतीय नहीं था, जितने भी सदस्य जो थे वो अंग्रेज थे या ब्रिटिश थे, जिसकी वजह से साइमन कमीशन जैसे ही भारत में प्रवेश करा 1928 में गो बैक साइमन के स्लोगन उनके सामने बोले गए और इनको काले झंडे दिखाए गए और इनका पूरी तरह से विरोध किया गया। उसके बाद हम बात करते हैं तो इस gandhiji ने एक और आंदोलन की शुरुआत की जिसे सविनय अवज्ञा आंदोलन कहते हैं, और उसकी शुरुआत उन्होंने की 1930 से। और इसकी शुरुआत की उन्होंने कि जब दांडी मार्च शुरू हुआ, इनका पहला कदम यही था कि दांडी मार्च शुरू किया इन्होंने 12 मार्च 1930 को स्टार्ट किया और तब तक चला ये 6 अप्रैल 1930 तक। और इसमें जो है gandhiji के अठहत्तर अनु, अनुयायियों ने भाग लिया और ये अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से गुजरात के दांडी में दांडी तक ये यात्रा चली और gandhiji ने समुद्र किनारे दांडी में अपने हाथ से नमक बनाया और नमक कानून को तोड़ा। इसे ही दांडी मार्च के नाम से जाना जाता है। इसकी जो कुल दूरी थी वो थी 240 माइल्स, यानी 240 माइल्स तक gandhiji अपने अनुयायियों के साथ पैदल गए और उन्होंने वहां पर जाकर नमक बनाकर ये कानून तोड़ा। इसके बाद जो है प्रथम गोलमेज सम्मेलन या कि यानी कि फर्स्ट राउंड टेबल हुई 1930 में, जिसमें ना तो किसी कांग्रेस के प्रतिनिधि ने भाग लिया और ना ही gandhiji ने भाग लिया। उसके बाद 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौता हुआ, जिसके अंदर gandhiji ने कुछ मांगे रखी अपनी इरविन के सामने कि ये सारी मांगे हैं हमारी इरविन जी, आप मान लीजिए ये मांगे तो हम ये आंदोलन जो है बंद कर देंगे। उनमें उन्होंने मांगे रखी कि जितने भी जो हमारे आपने आंदोलनकर्ता गिरफ्तार किए हैं उन्हें छोड़ दीजिए और कुछ करों को आधा कर दीजिए, ऐसी मांगे gandhiji ने रखी। लेकिन इरविन ने कुछ मांगे मान ली और कुछ मांगे नहीं मानी, लेकिन आंदोलन जो है वो बंद हो चुका था। तो यहाँ पे जो एक बात उठ के आई थी वो ये थी कि इस, इस समय पे भगत सिंह और सुखदेव जेल में थे, तो लोग भगत सिंह को बहुत ज्यादा मानते थे और वो, उनका कहना था कि gandhiji ने भगत सिंह को क्यों नहीं, भगत सिंह की आजादी की क्यों मांग नहीं की। तो यहाँ पे बहुत ज्यादा विवाद क्रिएट हो गया था और gandhiji जो है सेकेंड राउंड टेबल में इसी वजह से भाग लिया उन्होंने, उन जो कि 1931 में हुई, लेकिन इसका भी कोई फायदा नहीं हुआ और gandhiji वहां से भी निराश लौटकर आ गए। फिर उसके बाद जो है थर्ड राउंड टेबल हुई जो कि 1932 में हुई और उसमें भी gandhiji ने भाग नहीं लिया। फिर उसके बाद हम बात करते हैं कि सेकेंड सविनय जो बीच में सविनय अवज्ञा आंदोलन बंद हो गया था बिकॉज ऑफ गांधी इरविन समझौता, वो वापस 1932 में शुरू हुआ और इस बार जो है लोगों में उतना ज्यादा उत्साह नहीं था कि वो भाग ले।
आंदोलन में या फिर बहुत ज़्यादा उत्सुकता दिखाई। सिर्फ नागपुर एक्सेप्शन था जहाँ पे लोगों ने जो है इस आंदोलन के प्रति उत्साह दिखाया। उसके बाद हम बात करते हैं पूना पैक्ट की, जो कि 26 सितंबर 1932 को हुआ महात्मा गांधी और बी आर अंबेडकर के बीच में। महात्मा गांधी, बी आर अंबेडकर का कहना था कि जो हमारे दलित लोग हैं उनको अलग से सीट्स मिलनी चाहिए इन गवर्नमेंट, और जो चुनाव हो रहे हैं उनमें भी हमारी जो सीट्स है वो रिजर्व होनी चाहिए। गांधी जी ने कहा कि अगर मैं तो सब लोगों को बराबर हक दिलाना चाहता हूँ, मेरा ये मानना है कि अगर हम आपको रिजर्व कर देंगे तो आप हमसे अलग हो जाएंगे, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आपको हमारी बराबरी का अधिकार मिले। तो इसी वजह से गांधी जी फिर अंबेडकर ने उनकी बात नहीं मानी और गांधी जी भूख हड़ताल पर बैठ गए कि मैं खाना पानी कुछ नहीं खाऊंगा। तो उसके बाद अंबेडकर ने कहा कि चलो ठीक है, अपन एक पैक्ट कर लेते हैं, और उस पैक्ट के तहत अंबेडकर ने कहा कि आप मेरी ये मांग मान लीजिए कि हमें कुछ जगहों पे रिजर्व कर दी जाए, कुछ सीट्स हमारी रिजर्व कर दी जाए इन गवर्नमेंट सीट्स और इन इलेक्शंस। उसके बाद जो है हमारा भारत छोड़ो आंदोलन हुआ जो कि 1942 में हुआ। इसका प्रस्ताव पारित हुआ 14 जुलाई 1942 को वर्धा में। उसके बाद गांधी जी ने यह घोषणा की थी कि मैं देश की बालों से इतना बड़ा आंदोलन क्रिएट कर दूंगा कि लोग देखते रह जाएंगे, और उन्होंने कर दिखाया। इसके बाद जो आठ जुलाई, 8 अगस्त 1942 को ये आंदोलन शुरू हो गया, यानी भारत छोड़ो जो आंदोलन है वो 8 अगस्त 1942 से शुरू हो गया। और इसी समय क्रिप्स मिशन इंडिया आया, लेकिन वो भी असफल हो गया। और अब जो हमारा आंदोलन है इसमें महिलाओं ने भी बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, और इसके साथ ही इसमें एक अरुणा आसफ अली नाम की एक महिला थी, जिन्होंने अरुणा आसफ अली, इन्होंने भूमिगत रूप से रेडियो प्रसारण दिया, यानी कि इन्होंने लोगों को जागृत किया भूमिगत होके सीक्रेट, सीक्रेटली कि भाई हाँ ऐसा ऐसा हो रहा है और आप सबको इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए और अपने देश को आजाद करवाना चाहिए। उसके बाद हम बात करें भारत छोड़ो आंदोलन के बाद, तो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम आया 1947 में, जो कि 4 जुलाई 1947 को प्रस्तावित हुआ और 3 जून 1947 को इसकी वैधानिक रूप से योजना बनके तैयार हो गई थी। इसे भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम, अधिनियम 1947 जो है ये माउंटबेटन प्लान योजना के नाम से भी जाना जाता है।
और इसे क्या कहते हैं? डिकी डिकी बर्ड प्लान योजना भी इसे कहते हैं। इसी के तहत जो है, इसी योजना के तहत हमारे देश को आज़ादी मिली थी, यानी कि माउंटबेटन योजना के तहत ही 15 अगस्त 1947 को इंडिया जो है फ्रीडम को प्राप्त कर लिया उसने और वो इंडिपेंडेंस हो गया। Thank you so much.